ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ शांति शांति शांति। तो अच्छा विद्यार्थी बनने के लिए तीन चीज का ख्याल रखना चाहिए, तीन बातों का। नंबर वन मैंने क्या बनाया बताया? competent अर्थात क्षमता। आपको सक्षम बनना चाहिए। क्या बनना चाहिए? तो क्षमता हमारे जीवन में कैसे पैदा होती है? नंबर लिखो, number one content. Number one content. आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हमें पढ़ाया जा रहा है, उसकी हमारे जीवन में क्या उपयोगिता है। आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हमें पढ़ाया जा रहा है, उसकी हमें क्या उपयोगिता, हमारे जीवन में क्या उपयोगिता है। आप लोग यहाँ आकर के आपको एक दो पेज लिखना चाहिए कि हम शिविर में क्यों आए और इस शिविर से हमने क्या सीखा और शिविर में जो कुछ सीखा उसका हमारे जीवन में कोई उपयोगिता है या नहीं है। जो बच्चा दो पेज तीन पेज लिखकर लाएगा उसको यहाँ मंच से सम्मानित किया जाएगा कि हमने यहाँ आकर के क्या सीखा, अच्छा सीखा, बुरा सीखा, अच्छा लगा, गलत लगा, क्या-क्या चीज़ अच्छाई मिली, क्या-क्या चीज़ हमको गलत लगी। जो भी कुछ आप लिख सकते हैं, अपना अनुभव आपको लिखना चाहिए, हमने क्या सीखा। तो उसी तरह से आपको अपने जीवन के विषय में सोचना चाहिए कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हमें पढ़ाया जा रहा है, उसकी हमारे जीवन में क्या उपयोगिता है। देश काल परिस्थिति के अनुसार लोगों के उद्देश्य बदल जाते हैं। कभी-कभी उद्देश्य की परिभाषाएं भी बदल जाती हैं। बीसवीं शताब्दी तक दुनिया में ये मान्यता थी कि जिसको लिखना आता है, पढ़ना आता है, वह व्यक्ति साक्षर होगा।
लेकिन 21वीं शताब्दी में ये मान्यताएं बदल गई हैं। 21वीं शताब्दी में जिसको लिखना आता है, पढ़ना आता है, वह भी व्यक्ति अशिक्षित माना जाएगा। 21वीं शताब्दी में, बात समझ रहे हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जिसको लिखना आता है, पढ़ना आता है, वह व्यक्ति इलिटरेट, अशिक्षित माना जाएगा। तो इस समय दुनिया के एक महान चिंतनशील व्यक्ति हैं, उनका नाम है आल्विन टोफलर। लिख लो, आल्विन टोफलर ने एक फेमस बुक लिखी है जिसका नाम है फ्यूचर शॉक। फ्यूचर शॉक नाम की पुस्तक में आल्विन टोफलर लिखते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जिसको लिखना आता है, पढ़ना आता है, वह व्यक्ति इलिटरेट माना जाएगा, अशिक्षित माना जाएगा। तो लिखो, अनपढ़ व्यक्ति की तीन पहचान होती है। अनपढ़ व्यक्ति की कितनी पहचान होती है? तीन। Number one, don't want to learn new things. जो नई चीज सीखना नहीं चाहता वह अनपढ़ होगा। Don't want to learn new things. जो नई चीज सीखना नहीं चाहता वह अनपढ़ होगा। Number two, don't want to forget unusable things. जो बेकार की चीज भूलना नहीं चाहता वह अनपढ़ होगा। नंबर तीन, डोंट वांट टू रीलर्न। जो नई चीज सीखने के लिए तैयार नहीं रहता वह अनपढ़ होगा, अशिक्षित होगा। तो हमें बेकार की चीज भूलना चाहिए, अनुपयोगी वस्तुओं का कोई उपयोग नहीं है, हमेशा सीखने के लिए तैयार रहना चाहिए, तभी आप 21वीं शताब्दी में कामयाब होंगे। Don't want to learn new things, जो नई चीज सीखने के लिए तैयार नहीं रहता, बेकार की चीज भूलने के लिए कोशिश नहीं करता और नया सीखने के लिए अपने आप को हमेशा अलर्ट नहीं रखता, वह व्यक्ति अशिक्षित होगा। आज से 30 वर्ष पहले का पढ़ा लिखा आदमी, आज से 30 वर्ष पहले का ग्रेजुएट आज के जमाने में अशिक्षित है।
चूंकि 30 वर्ष पहले MBA, MPA, BBA, BCA अनेक प्रकार की साइंस की डिग्री, कॉमर्स की डिग्रियां नहीं थीं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का कोई ज्ञान नहीं था, न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी का नॉलेज नहीं था। तो जो आज से 30 वर्ष पहले के पढ़े लिखे लोग हैं, 30 वर्ष पहले जिसने साइंस पढ़ा, 30 वर्ष पहले जो कॉमर्स पढ़े हैं, अगर उनको आधुनिक ज्ञान नहीं है तो आज के पढ़े लिखे दुनिया में वह अशिक्षित समझे जाएंगे। तो नंबर वन, कंटेंट। आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हमें पढ़ाया जा रहा है, इसकी हमारे जीवन में उपयोगिता कितनी है। ये बात समझ में आई आपको? नंबर टू, एप्लीकेशन। आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि जो ज्ञान हमने सीखा है, जो ज्ञान हमें सिखाया गया है, इसका हमें उपयोग करना आता है या नहीं आता है। जो ज्ञान हमने महत्व इस बात का नहीं है कि हमारे पास स्टोर क्या है, महत्व इस बात का है कि उसका यूटिलाइजेशन हम कैसे करते हैं, एक्सपेरिमेंट उसका उपयोग कैसे करते हैं, प्रयोग कैसे करते हैं, प्रयोग में लाते कैसे हैं, ये हमारे लिए महत्व की बात है। तीसरी बात, इवैल्यूशन। ज्ञान को हमेशा जांचना परखना चाहिए। ज्ञान को क्या करना चाहिए? जांचना परखना चाहिए। हमें कभी भी ऑर्थोडॉक्सिस रूढ़िवादी नहीं होना चाहिए, ब्लाइंड फेथ अंधविश्वास में नहीं फंसना चाहिए। हमेशा मस्तिष्क को ओपन रखना चाहिए, हमेशा नई चीज सीखने की कोशिश करना चाहिए। हमें अपने टीचर, अपने गुरु का सम्मान करना चाहिए, लेकिन उनकी ज्ञान के प्रति हमेशा शंका रखनी चाहिए। कोई भी व्यक्ति अंतिम विद्वान नहीं होता। हमें सोचना चाहिए जो इन्होंने बताया इससे और दुनिया आगे क्या हो सकता है, इससे और बेटर क्या हो सकता है। ये नहीं कि जो गुरु जी ने बता दिया वही सत्य है, वही आखिरी बात है और इससे आगे दुनिया कुछ नहीं है। आप देखो, भारत देश का सर्वनाश उस दिन से प्रारंभ हुआ जिस दिन से भारत के लोग गुरुडम व्यवस्था में विश्वास करना बहुत ज़्यादा सोचने लगे, बहुत ज़्यादा विश्वास करने लगे।
इन लोगों ने ये मान लिया ब्रह्म वाक्यम जनार्दनम, जो गुरु जी ने बता दिया वो भगवान ने बताया है। तो इसका परिणाम क्या निकला कि विदुर, चाणक्य, शुक्राचार्य के बाद किसी ने पॉलिटिक्स पर काम नहीं किया, कौटिल्य के बाद किसी ने इकोनॉमिक्स पर काम नहीं किया, भरत, नारद के बाद किसी ने म्यूजिक संगीत पर काम नहीं किया, भरद्वाज के बाद किसी ने टेक्नोलॉजी पर काम नहीं किया, गौतम, कणाद, पतंजलि, व्यास, जैमिनी के बाद किसी ने फिलॉसफी पर काम नहीं किया। परिणाम क्या निकला कि मुगल लोग आए, तोप लेकर आए, अंग्रेज लोग आए, तलवार लेकर आए, वो बंदूक लेकर आए, और हम लोग वही तलवार भाजते रहे, क्योंकि गुरु जी ने इससे आगे ज्ञान हमें नहीं सिखाया था। ऐसा नहीं कि भारत देश में कभी ज्ञान नहीं था। भारत देश ऐसा सुशिक्षित था, समृद्ध था कि सारी दुनिया में ज्ञान टेक्नोलॉजी का आविष्कार भारत देश से हुआ था। 1610 की साल में गैलीलियो ने खोज किया कि सूर्य में नीले कलर का धब्बा है, लेकिन वाल्मीकि रामायण में हजारों साल पहले महर्षि वाल्मीकि जी ने इस बात को लिखा था, आदित्य बिमले नीलम लक्ष्मण लक्ष्मणम दृश्यते। हे लक्ष्मण, इस सूर्य को देखो, इसमें नीले कलर का धब्बा प्रतीत हो रहा है। कॉपरनिकस ने ये बताया कि ब्रह्मांड का केंद्र सूर्य है, पृथ्वी नहीं है। लेकिन मानव की लाइब्रेरी की सबसे प्राचीन पुस्तक वेद, और वो वेद भारत में प्रकट हुए, उस वेद में लिखा सूर्य आत्मा जगतस्थ, अर्थात इस यूनिवर्स का केंद्र, ब्रह्मांड का केंद्र सूर्य है। दुनिया के जितने भी सेमेटिक रिलीजन हैं वो कहते थे पृथ्वी चपटी है, आकाश अलग-अलग प्रकार के परत हैं, सात प्रकार के, चार प्रकार के आसमान हैं। लेकिन ऋग्वेद के पहले मंडल के सत्तावन सूक्त में बताया गया था, चक्राड़ाशय परिढम पृथिव्या हिरण्येन मणिना शुंभमाने ना हिनवा ना सस्ती तुरुस्त इंद्रम परिस्पसो अदधात सूर्येण। अर्थात पृथ्वी गोल है और वो सूर्य के चारों दिशाओं में घूमती है, तभी दिन और रात होते हैं।
ये सब ज्ञान हमारे पास कोई आज की नहीं है। हमारी प्राचीन संस्कृति में बहुत से ज्ञान का भंडार भरा था और यहाँ के लोग बड़े समृद्ध थे। ये बात मैं अपने मुख से कहूँ तो अच्छी बात नहीं है। आधुनिक शिक्षा के भारत देश में जनक माने जाते हैं लॉर्ड मैकाले। लॉर्ड मैकाले कोई पढ़े लिखे विद्वान, कोई स्कॉलर नहीं थे, वह एक पॉलिटिकल डिप्लोमेट एजेंट थे। लेकिन भारत की शिक्षा लॉर्ड मैकाले के नाम के साथ जोड़ी जाती है। बच्चों, ये डेट लिख दो, लिख लो, 10 जून 1834 को लॉर्ड मैकाले ने भारत की धरती पर कदम रखा था। 10 जून 1834 को लॉर्ड मैकाले ने भारत की धरती पर कदम रखा था और 2 फरवरी 1835 को भारत से ब्रिटेन वापस गए थे। और 2 फरवरी 1835 को कॉमन हाउस में जब उन्होंने स्पीच दिया तो इंटरनेट पे आपको मिल जाएगा, और नहीं तो कैम्ब्रिज हिस्ट्री ऑफ India के 6 वॉल्यूम के तीसरे पेज से लेके 17 पेज पर उनकी स्पीच उस पर लिखी गई है। लॉर्ड मैकाले ने भारत के विषय में बहुत कुछ बताया, लेकिन महत्व की बात ये बताया कि हमने क-, भारत का काफ़ी ट्रैवल किया, काफ़ी इस देश को देखा, लेकिन एक भी आदमी इस देश में हमको भिखारी नहीं मिला और एक भी आदमी हमको असंस्कारी, अशिक्षित नहीं मिला। ये बात लॉर्ड मैकाले ने 2 फरवरी 1835 को ब्रिटिश के कॉमन हाउस में बयान दिया है, जो ऑन रिकॉर्ड है कि हमने इतना बर्बाद होने के बाद इस देश की स्थिति इतनी अच्छी थी कि आधुनिक शिक्षा इस देश में नहीं था, लेकिन इस देश के लोग संस्कारी थे, सु-, सुसभ्य थे और शालीन थे। ये बात लॉर्ड मैकाले ने स्वीकार किया है। भारत की जो शिक्षा थी, जो आधुनिक शिक्षा है, यह शिक्षा नीति लॉर्ड मैकाले ने नहीं बनाई है। आप लिख लो, ये शिक्षा नीति 1813 की साल में चार्टर एक्ट नाम के व्यक्ति ने बनाया।
उस व्यक्ति का नाम था चार्टर एक्ट। 1835 की साल में मैकाले मिनट्स ने इसको आगे बढ़ाया, लेकिन मैकाले के जमाने में, लॉर्ड मैकाले के समय में लड़कियों को पढ़ने के लिए अधिकार नहीं था। मैकाले इतने प्रगतिशील नहीं थे कि भारत की लड़कियों को शिक्षा दी जा सके। लड़कियों को शिक्षा देने के लिए 1854 में ईस्ट इंडिया कंपनी के चेयरमैन वुड्स डिस्पैच ने एक ग्रांट रिलीज किया और उन्होंने कहा कि लड़कियों को शिक्षा मिलनी चाहिए। 1854 में ईस्ट इंडिया कंपनी के डायरेक्टर चेयरमैन जो भी उस समय उनके होते थे, उनका नाम था वुड्स डिस्पैच, और वुड्स डिस्पैच ने इसको ग्रांट दिया, उससे लड़कियों की शिक्षा प्रारंभ हुई। और 1885 में भारत में उस सूरज निकला। 1885 की साल में दो लड़की कॉलेज की परीक्षा पास की। अब जो बता देगा वो लड़कियों का नाम, उसको हम साल उड़ाकर यहाँ सम्मान करेंगे। वो दो लड़की कौन थी जिन्होंने हिंदुस्तान की धरती में सबसे पहले कॉलेज की परीक्षा पास की, जिसमें एक गुजराती थी जिसके नाम से यूनिवर्सिटी है। क्या? किरण बेदी, बताओ। चलो ठीक है। तो पहली लड़की चट्टोपाध्याय के स्टेट की थी, बंगाली मिस गांगुली, और दूसरी लड़की यहाँ से 70 किलोमीटर दूर खंभालिया की थी, नाथीबाई दामोदर ठाकरसी वुमेन्स यूनिवर्सिटी उनके नाम से बना और जिसको एस एन डी टी के नाम से जाना जाता है। एक लड़की यहाँ खंभालिया इसी जामनगर की थी। 1885 की साल में सूरज निकला कि दो लड़की कॉलेज की परीक्षा पास की। तो ये देश पहले से सुशिक्षित था। भारत देश में अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा दिया जाए या संस्कृत माध्यम से शिक्षा दिया जाए, बहुत सी मूवमेंट इस पर चलाई गई। इसमें दो ग्रुप बने, एक ग्रुप था मोनियर विलियम्स का। मोनियर विलियम्स कहते थे भारत में शिक्षा संस्कृत माध्यम से होनी चाहिए, क्योंकि तमिल भाषा में 67% संस्कृत है, मलयालम भाषा में 65% संस्कृत है, कन्नड़ भाषा में 63% संस्कृत है, तेलुगु भाषा में 66% संस्कृत है, मराठी भाषा में 48% संस्कृत है, उड़िया भाषा में 58% संस्कृत है, पंजाबी भाषा में 32% संस्कृत है, आसामी भाषा में 49% संस्कृत है। अर्थात अगर संस्कृत माध्यम से शिक्षा दिया जाए तो भारत की सभी भाषाएं आसानी से समझी जा सकती हैं। और जिनका उद्देश्य था कि भारतीय संस्कृति को कैसे मिटाया जाए, भारत को भारतीयता से कैसे अलग किया जाए, वो थे उनका नाम प्रोफेसर मैक्स मूलर। और प्रोफेसर मैक्स मूलर को जब भारतीय शास्त्रों के विषय में ज्ञान हुआ तो जिंदगी के अंतिम समय में एक पुस्तक लिखी, India what can teach us it, अर्थात भारत से हम क्या सीख सकते हैं, विश्व को भारत की देन। इस पुस्तक के पेज नंबर 92 में प्रोफेसर मैक्स मूलर ने लिखा है, in the history of all the Vedas fill a gap which no literary work is any other language could fill. अर्थात संसार के इतिहास में वेद एक ऐसा रिक्त स्थान छोड़ते हैं जिनकी पूर्ति हम अन्य किसी भाषा से नहीं कर सकते हैं। अर्थात संस्कृत भाषा को हमने सीख लिया तो विश्व की सभी भाषा को हम बड़े आसानी से सीख सकते हैं। आईसीएस के विद्यार्थियों को उपदेश देते हुए प्रोफेसर मैक्स मूलर ने स्वीकार किया। 26 एसे में मैक्स मूलर ने लिखा कि जो व्यक्ति संस्कृत भाषा को सीख लिया वो दुनिया की सभी भाषा को बड़े आसानी से सीख सकता है। प्यारे बच्चों, दुनिया में जितनी भी भाषा लिखी जाती है वो लेफ्ट साइड से लिखी जाती है। राइट साइड में दुनिया की चार भाषा लिखी जाती है। कौन नाम बताएगा चार भाषा का? चलो उर्दू और अरबी दो, फारसी तीन, चौथा हाँ जी मराठी राइट साइड से लिखी जाती है।
अब बताओ तो जब नई जानकारी है तो चुप रहना चाहिए, बकवास बीच में नहीं करना चाहिए। जिंदगी में याद कर लो, जिस चीज की जितनी जानकारी है उतना बोलना चाहिए, अगर जानकारी नहीं है तो चुप रहना बेटर होता है। जितनी जानकारी है उतनी हमें बात करनी चाहिए, अगर नहीं जानकारी है तो हमें चुप रहना चाहिए। राइट साइड से लिख लो, चार भाषा लिखी जाती हैं, अरबी, उर्दू, फारसी और सिंधी। दुनिया में फोर लैंग्वेज राइट साइड से लिखी जाती हैं और दुनिया की सभी लैंग्वेज लेफ्ट साइड से लिखी जाती हैं। लेकिन दुनिया की सभी लैंग्वेज की मदर संस्कृत है। जिस धर्म से बिलीव करते हैं मालेकर साहब, ये यहूदी धर्म से हैं। 1600 वर्ष तक यहूदियों का दुनिया पे कोई राज्य नहीं था, दर दर भटकते थे। लेकिन 14 मई 1948 को जब धरती पर इजराइल नाम का देश बनाया गया, 14 मई 1948 को मालेकर साहब इजराइल बना था, तो सबसे पहला काम वहां के यहूदी लोगों ने क्या किया, 20 मई 1948 को एक सप्ताह के अंदर 98% लोग दुनिया के यहूदी दूसरी लैंग्वेज जानते थे, ओनली 2% यहूदी हिब्रू भाषा जानते थे। और उन लोगों ने 20 मई 1948 को हिब्रू, हिब्रू को राष्ट्रीय भाषा घोषित किया। 2% जानने वाले लोगों को कहा हम 2% जानते हैं, लेकिन ये हमारी संस्कृति और हमारी सभ्यता से रिलेटेड है, हम इसको राष्ट्रीय भाषा घोषित करते हैं। हमारी राष्ट्रीय भाषा कौन सी है? यही सबसे बड़ी गलती है। अब ये गलती आज से सुधार लो। हमारे संविधान ने राष्ट्रीय भाषा को हिंदी, संस्कृत, गुजराती, मराठी सबको समान दिया अधिकार। संविधान ने हिंदू, हिंदी को राष्ट्रीय भाषा नहीं कहा है, नेशनल लैंग्वेज के रूप में स्वीकार नहीं किया है। हिंदी कौन सी लैंग्वेज है? संविधान में लिखा है इंडियन लैंग्वेज। क्या लिखा है? अगर राष्ट्रभाषा होता तो लिखते नेशनल लैंग्वेज। सुभाष कश्यप साहब चले गए, संविधान के विशेषज्ञ तो वो थे। संविधान में हिंदी को लिखा है इंडियन लैंग्वेज, अर्थात राजभाषा।
राज का काम करने के लिए जो लैंग्वेज है, अरोरा साहब यही है इंडियन लैंग्वेज, आप तो वकील हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो इंडियन लैंग्वेज लिखा है, ऑफिशियल राज, राज इंडियन लैंग्वेज लिखा, ऑफिशियल राजभाषा, नेशनल राष्ट्रीय भाषा नहीं लिखा है। अगर राष्ट्रभाषा होती तो नेशनल लैंग्वेज लिखा जाता, लेकिन वो इंडियन ऑफिशियल लैंग्वेज लिखा है, राजभाषा, अर्थात वह राष्ट्रभाषा नहीं है। तो हम सभी ये भारत में अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा कैसे आए? आपने वैलेंटाइन डे मनाया कभी? नहीं मनाया? तो मना लेना, मनाते बहुत ज्यादा लोग आजकल। तो लॉर्ड मैकाले के ब्रदर इन लॉ थे वैलेंटाइन, उन्होंने छह बरस अपना सर्विस किया दिल्ली में और छह बरस सर्विस किया कलकत्ता में। तो उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया लॉर्ड मैकाले के साथ। कहा जब दिल्ली में हम सर्विस करते थे तो लोग हमसे नफरत करते थे, हमको बहुत नफरत करते थे, हमसे बहुत गुस्सा करते थे। लेकिन जब मैं कलकत्ता में गया तो हमारे साथ चाय पीने से लोग सौभाग्य समझते थे, सलूट करते थे। तो मैंने ये समझा कि जहाँ जहाँ अंग्रेजी भाषा अधिक है वहाँ वहाँ अंग्रेजी राज्य के प्रति लोगों की वफादारी ज़्यादा है, और जहाँ जहाँ अंग्रेजी भाषा कम है वहाँ अंग्रेजी राज्य के प्रति नफरत ज़्यादा है। इसलिए लॉर्ड मैकाले ने स्टैंप लगाया कि भारत में शिक्षा अंग्रेजी माध्यम से होना चाहिए। ये शासक की नीति है। अंग्रेज से आने के पहले हिंदुस्तान में कोई अंग्रेजी नहीं जानता था। मुगल के आने से पहले इस देश में कोई फारसी उर्दू नहीं जानता था। लेकिन जो शासक होता है वो अपनी बात थोपने के लिए अपनी भाषा को प्रमुखता देता है। तो इवोल्यूशन, ज्ञान को हमेशा जांचना परखना चाहिए। समझ में आया आपको? आप अपनी जो चीज हम पढ़ रहे हैं, जो हमें पढ़ाया जा रहा है, उसकी उपयोगिता क्या है, उसका उपयोग कैसे हम करते हैं और हमारे जीवन में उसका महत्व क्या है। चौथी बात लिखो, रीमिडिएशन, गलती को सुधारने की क्षमता।
जो व्यक्ति गलती को छिपाता है वह अपनी जिंदगी को बर्बाद करता है, और जो व्यक्ति अपनी गलती को सुधारता है वह अपनी जिंदगी का कल्याण करता है। तो गलती को कभी छिपाना नहीं चाहिए, गलती को सुधारना चाहिए। क्या करना चाहिए? गलती को कभी छिपाना नहीं चाहिए। एक बात याद रख लो, लिखो पहले, जो बात जो वस्तु हमें किसी से छिपानी पड़ती हो, जो बात और जो वस्तु हमें किसी से छिपानी पड़ती हो, उस बात उस वस्तु को हमें अपने पास नहीं रखनी चाहिए। जो बात और जो वस्तु हमें किसी से छिपानी पड़ती हो, उस बात उस वस्तु को हमें अपने पास नहीं रखनी चाहिए। थोड़ी सी बात है, और अगर इसका प्रयोग करोगे तो जीवन में बहुत कुछ काम आएंगे। हम अपने यहाँ देखो, कोई बात हमारी ऑफिस नहीं है, देखा आपने? कोई प्राइवेसी नहीं है, कोई सीक्रेट लाइफ नहीं है, सबके सामने ओपन रहो, जीवन खुली किताब रखो, जब मर्जी चाहो तब मिल सकते हो, जब मर्जी चाहो बात कर सकते हो। जो प्राइवेसी ज्यादा रखते हैं वो ज्यादा खतरनाक होते हैं। जीवन को खुला रखो, क्यों किसी से छिपाना चाहते हो, क्यों अपना रिस्ट्रिक्शन रखते हो? ये बिल्कुल गलत बात है। तो रिमीडिएशन, गलती को सुधारने की क्षमता। हमारे प्रोफेसर ने हमें एक बड़ी अच्छी शिक्षा दी थी कि माउंट एवरेस्ट चोटी पर चढ़ने के लिए महीने लगते हैं, लेकिन थोड़ा सा पैर फिसल जाए तो गिरने के लिए मिनट लगते हैं। जिंदगी में बच्चों बनना बड़ा मुश्किल होता है और बिगड़ना बड़ा आसान होता है। आप बताओ, बनाना मुश्किल है कि बिगाड़ना मुश्किल है? ये शर्ट पहने हो, बनाने में टाइम लगा नहीं लगा है? और इसको फाड़ के फेंक दो तो कोई टाइम लगेगा? तो दुनिया में बनाना बड़ा मुश्किल होता है। अगर हमारे जीवन में एक बुराई आ गई तो दूसरी बुराई को बुलाना नहीं पड़ता। विलियम शेक्सपियर ने ओथेलो नाम की नाटक में बड़ी अच्छी बात लिखी है, only for once and for ever. जिंदगी में एक बुराई आ गई तो दूसरी बुराई को बुलाना नहीं पड़ता।
तो इसलिए हमें अपने कमजोरियों का एहसास होना चाहिए और उसको विजय पाने के लिए हमें कोशिश करना चाहिए। तो बात ये आपको समझ में आ रही नहीं आ रही है? तो रीमीडिएशन क्या है? गलती को सुधारने की क्षमता। और जो व्यक्ति गलती को सुधारता है वो दुनिया में सबसे महान होता है। कौन होता है? महान होता है। वो कौन व्यक्ति महान बना, मैं आपको समझाता हूं। आप लोग महात्मा गांधी का नाम सुने हैं? सब जानते हैं, बताने की कोई जरूरत नहीं है। आप लोग परीक्षा में फर्स्ट क्लास पास होना चाहते हैं कि फेल होना चाहते हैं कि थर्ड क्लास पास होना चाहते हैं? सभी फर्स्ट क्लास पास होना चाहते हैं। गांधी जिंदगी में कभी फर्स्ट क्लास पास नहीं हुए। गणित और विज्ञान में बड़े मुश्किल से पास होते थे। अच्छा, आप अपनी लिखी हुई राइटिंग पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं? लेकिन गांधी अपनी लिखी हुई राइटिंग भी नहीं पढ़ सकते थे। कभी-कभी वो इतना कंफ्यूज हो जाते थे कि अपनी लिखी हुई बात को पढ़ नहीं सकते थे वो। अब आप लोग रात को बिस्तर पे पेशाब कर लेते हैं कि बाथरूम जाजरू जाते हैं? क्या करते हैं? आपको भूत प्रेत का डर लगता नहीं लगता है? तो गांधी रात को बिस्तर पे ही बाथरूम कर लेते थे, वहां बाहर जाएं बोले भूत खा जाएगा, भूत किसे डरते थे वो। वो बहुत डरने वाले आदमी थे, बाथरूम बिस्तर पे ही कर लेते थे बेचारे। गांधी शराब पिया बचपन में, स्मोकिंग किया, पढ़ाई में बहुत कमजोर थे। देसी भाषा में कहूं तो भड़वा में हाव डब्बो हतो। समझी गया तुम्हें? गांधी क्यों होतो? भड़वा में हाव डब्बो हतो। कोई उसकी क्वालिफिकेशन, कोई उसकी अच्छी चीज नहीं थी। लेकिन जो इतना डफर इंसान, इतना जाहिल इंसान, वो दुनिया का इतना महान इंसान कैसे बना? तो उसके अंदर सबसे बड़ी चीज थी रीमीडिएशन, गलती को सुधारने की क्षमता। गांधी की एक बहुत छोटी सी बात है, वो लिख लो। गांधी जी जो गलती एक बार करते थे, वह गलती दूसरी बार नहीं करते थे। गांधी जी के जीवन की एक बहुत बड़ी विशेषता थी। गांधी जी जो गलती एक बार करते थे वह गलती दूसरी बार नहीं करते थे। अब आप लोगों ने परसों 20 ट्यूबलाइट तोड़ी थी, कल 40 ट्यूबलाइट तोड़े, उससे पहले 15 ट्यूबलाइट तोड़ी। लाइट वाला मुझे रोज गिन के बताता है और कहता है ये ट्यूबलाइट का पैसा गुरुजी आपको देना पड़ेगा। आप लोग बाल्टी ले जाते हैं वहां बाथरूम, बाल्टी वहीं फेंक के चले आते हैं। तो यहाँ गुरुजी के पास नोट छापने की मशीन तो नहीं लगी जो बाल्टी खरीद कर ले आएंगे, लेकिन आपके लिए हम वो भी करते हैं। तो एक बार अगर आपने बाल्टी फेंक दिया, एक बार ट्यूबलाइट तोड़ दिया, तो दूसरी बार वो काम आपको नहीं करना चाहिए। इसका क्या नाम हुआ? रीमिडिएशन। क्या हुआ? गलती करना चाहिए। आप ट्यूबलाइट क्यों तोड़ रहे हैं, मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। आप बाल्टी क्यों फेंक रहे हैं, मुझे कोई अफसोस नहीं। बच्चे हैं, फेंकना चाहिए, तोड़ना चाहिए, खूब मस्ती करो, मुझे कोई ऐतराज आपसे नहीं है। लेकिन जो गलती आप एक बार करते हैं वो गलती आपको दूसरी बार नहीं करनी चाहिए। बोलो सही बात है गलत बात है? आपको रोज टाइम से आकर के यहाँ बैठना चाहिए। लेट हो जाते हैं, एक दिन आप लेट हो गए कोई बात नहीं, चलो हो गए, लेकिन दूसरी बार वो गलती आपको नहीं करना चाहिए। जब गलती को सुधारने की क्षमता रखोगे तभी आप दुनिया के महान इंसान बन सकते हैं, और जब गलती को छिपाओगे तो आप दुनिया के महान इंसान नहीं बन सकते हैं। बोलो आपको महान इंसान बनना है या नहीं बनना है? तो अगर आपको महान इंसान बनना है मेरे बच्चों, तो आपको गलती को सुधारने की क्षमता रखनी चाहिए। क्या करनी चाहिए? गांधी केस कितने महान बने। आप लोग जब परीक्षा देते हैं तो नंबर मिलता नहीं मिलता? भारत देश में दो विद्यार्थी हुए जिनके कॉपी पर नंबर नहीं दिया गया और लिखा गया examiner the better of examining, copy जांचने वाले से ज्यादा समझदार लिखने वाला है। उसमें एक विद्यार्थी थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जब उन्होंने परीक्षा दिया तो उनके प्रोफेसर ने कहा ये कॉपी जांचने वाले से ज्यादा समझदार लिखने वाला है। उस राजेंद्र प्रसाद ने महात्मा गांधी के विषय में क्या लिखा मालूम है?
जब पहली बार राजेंद्र प्रसाद लिखते मैं गांधी जी से मिलने के लिए गया तो गांधी चरखा चला रहे थे। मैंने कहा, मिस्टर गांधी, ये चरखा चलाकर लोगों को मूर्ख क्यों बना रहे हो? ये चरखा चलाने से कहीं कंट्री को फ्रीडम मिलेगा, देश को आज़ादी मिलेगी? तो गांधी जी नीचे मुड़ी करके सोच, पाँच मिनट तक सोचते रहे। फिर मेरे तरफ आंख उठाकर देखा, कहा, लगता है आप कुश्ती लड़ते हैं। उन्होंने कहा, जी हाँ, मैं पढ़ता हूँ और कुश्ती भी लड़ता हूँ, पहलवानी करता हूँ। तो उन्होंने कहा कि आप अपने विरोधी को कौन सा दाव लगाते हो? तो राजेंद्र प्रसाद ने कहा, ये कोई पूछने की चीज है, जो उसको नहीं आता वो दाव में लगाता हूं। तो गांधी ने कहा, बस यही काम मैं भी करता हूं। बोले क्या? बोले गांधी, अंग्रेज लोग गोली चलाना जानते हैं, मैं गोली नहीं चलाता हूं। वो चरखा चलाना नहीं जानते, मैं चरखा चलाता हूं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लिखते हैं, मैं मन के मन गांधी को गाली बकता नफरत भरे आवाज से मैं वापस आ गया। बोले छह महीने के बाद मुझे समझ में आया कि अगर गोली चलाकर भारत को आजादी लेनी है तो बहुत महंगी पड़ेगी, क्योंकि अंग्रेजों के फौज में 80% भारतीय सैनिक हैं, तो गोली चलाने वाला भी हिंदुस्तानी होगा, मरने वाला भी हिंदुस्तानी होगा। सौदा बड़ा खतरा है, घाटे का है। अगर हम ये अंग्रेज एक व्यापारी मानसिकता के लोग हैं, अगर हम उनके इकोनॉमिक पर अटैक करेंगे, व्यापार को तोड़ेंगे, विवश करेंगे, वो थोड़ा टाइम लगेगा, ये जाने के लिए विवश हो जाएंगे। छह महीने के बाद लिखते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कि गांधी इतने बड़े विद्वान समझदार हैं कि उनको समझने के लिए मुझे छह महीने लगे। कितने महीने लगे थे? लोग तो मिनट में गांधी को गाली बकते हैं। राजेंद्र प्रसाद जैसा व्यक्ति लिखता है, गांधी को समझने के लिए मुझे छह महीने लगे। गणित विज्ञान में आप दुनिया के सबसे उस समय के विद्वान व्यक्ति थे अल्बर्ट आइंस्टाइन। कौन थे? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने 30 जनवरी 1948 को गांधी को गोली लगी और उनको श्रद्धांजलि देते हुए अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा, उस समय के अखबार में न्यूयॉर्क टाइम्स और गार्जियन ने छापा कि आने वाली पीढ़ियां ये विश्वास नहीं करेगी कि 50 किलो हड्डी मांस का आदमी कभी धरती पर घूमता था, गांधी इतना ग्रेट था। समझ में आई आपको?
गांधी अपनी लिखी हुई बात पढ़ नहीं सकते थे और जो दोनों हाथ से लिखते थे उनकी अक्षर मोती जैसे बनते थे। नेता सुभाष चंद्र बोस सबसे पहले धरती पर राष्ट्रपिता कह के संबोधित महात्मा गांधी को नेता सुभाष चंद्र बोस ने किया। कहा गांधी तो इस राष्ट्र के पिता हैं। जो गांधी भूत प्रेत से डरते थे, बिस्तर पे बाथरूम कर लेते थे, इतने डरते थे। जब गोल मेज कॉन्फ्रेंस में गांधी लंदन गए और विंस्टन चर्चिल से मिलने के लिए समय मांगा, चर्चिल ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे। 1937 में चैम्बरलेन से सत्ता छीनी लोगों ने और चैम्बरलेन को हटाकर विंस्टन चर्चिल को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। चर्चिल ने कहा कि मैं इस लंगोटी बंद फकीर से नहीं मिल सकता, अगर ये मिलेगा तो मेरा विचार बदल देगा। जो चर्चिल जर्मन से नहीं डरता था, जापान से नहीं डरता था, रूस से नहीं डरता था, वो चर्चिल महात्मा गांधी से डरता था। तो क्यों गांधी इतना महान बना? गांधी के जितने भी चेले थे सब गांधी से महान थे, विद्वान थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल की तरह शक्ति गांधी में नहीं थी, राजेंद्र प्रसाद की तरह टैलेंट योग्यता गांधी में नहीं थी। Jawaharlal Nehru, he was good speaker also, he was good thinker also, he was good writer also. अच्छे लेखक थे, अच्छे विचारक थे, लेकिन गांधी सबका गुरु था। जवाहर का भी गुरु था, सुभाष का भी गुरु था, राजेंद्र प्रसाद का भी गुरु था, लाल बहादुर शास्त्री का गुरु था। तो सबका गुरु कैसे बना? गांधी में सबसे बड़ी बात थी गलती को सुधारने की क्षमता। क्या थी? और आपके अंदर भी अगर गलती को सुधारने की क्षमता आ जाएगी तो आप भी दुनिया के सबसे महान इंसान बनेंगे। आपको समझ में आ रही नहीं आ रही? पांचवी बात है social competent to analyse change. सामाजिक शक्ति और समाज में परिवर्तन, जो अपने विचार हैं, जो अपनी सोच है, जो आपके पास क्षमता है, जो अपने पास रिसोर्सेस है, उसका उपयोग सिर्फ अपने लिए नहीं करना है। आप देखो, अलेक्जेंडर ग्राहम ने टेलीफोन बनाया, क्या उसका उपयोग अपने लिए किया? माइकल फैराडे ने बिजली का आविष्कार किया, क्या अपने फायदे के लिए?
अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन बनाया तो क्या उसका उपयोग अपने लिए किया? इसीलिए जो भी चीज आप बनाते हैं, आपके पास महत्व इस बात का नहीं कितना पैसा है, कितना ज्ञान है, कितना शक्ति है, महत्व इस बात का है कि आप उसका उपयोग कैसे करते हैं। आपके पास शक्ति है, आप फौज में हैं, तो उसका उपयोग राष्ट्र की, समाज की रक्षा के लिए कीजिए। आपके पास ज्ञान है, आप बहुत बड़े वैज्ञानिक हैं, शिक्षाविद हैं, उसका काम दूसरे के लिए कीजिए। आपके पास धन है, दौलत है, तो उसका उपयोग समाज के लिए कीजिए। आज दुनिया में लोग महान बनते तो दान देने की प्रथा है, है नहीं प्रथा? आपकी तरह एक बालक थे, उनका नाम था जे आर डी टाटा। क्या नाम था? जब वो पढ़ लिख करके अच्छे बने तो उनके पिता ने कहा कि आप बिजनेस में काम ध्यान दो। तो उन्होंने कहा नहीं, मुझे तो सेवा करनी है। तो बोले सेवा क्या होती है? तो बोले भूखे को भोजन देना, किसी को कपड़ा देना, किसी को पढ़ाई के लिए पुस्तक देना, ये सब सेवा करनी है। तो जे आर डी टाटा ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा कि उनके पिताजी ने खींच के उसको दो चाटे लगाए, कहा ये मूर्ख सेवा नहीं सबसे बड़ा अपराध है। क्या कहा? ये सेवा नहीं सबसे बड़ा। अब कहो कि किसी को मदद करना कोई अपराध होता है? किसी को भोजन देना, किसी को कपड़े देना अपराध है? लेकिन जे आर डी टाटा के पिता ने कहा ये अपराध है। तो क्या समझाया अपने बेटे को? कहा अगर आप सेवा करना चाहते हो तो नो प्रॉफिट नो लॉस पर एक इंडस्ट्री जिसमें कम से कम पांच हजार गरीब लोग को रोजगार दो।
लगाओ, फैक्ट्री लगाओ।
वो पांच हजार लोग अगर अपने माता पिता, अपने पति पत्नी और दो बच्चों को पालते हैं तो तीस हजार आदमी को रोज अन्न क्षेत्र आप चला रहे हो, तीस हजार को कपड़े की जरूरत पूरी कर रहे हो, तीस हजार लोगों को मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हो, और आप वैसे कपड़ा रोटी देते रहो तो लोग भिखारी, देश में भिखारियों की फौज बढ़ती जाएगी, देश की इकोनॉमी खराब होगी, और जो आदमी काम नहीं करेगा तो खाली दिमाग शैतान का, फिर वो क्राइम बढ़ाएंगे। तो आप अगर ये सेवा करते हो तो क्राइम रेट कम होगा, भिखारी खत्म होंगे, उद्यमशील बनेंगे, परिश्रमशील बनेंगे। यही बात ऋग्वेद में कहा, अकर्माह दस्यु, कर्म न करने वाला व्यक्ति राक्षस होता है। जो बिना परिश्रम किए धन को अर्जित करता है वो कौन होता है? राक्षस होता है। तो आप लोग जिंदगी का एक सिद्धांत बना लो कि परिश्रम किए बगैर धन हम नहीं कमाएंगे। क्या करोगे?
मेरी बात में सुन रहे हो नहीं सुन रहे हो? आप शिविर से अपने घर जाओ और घर जा करके एक छोटा सा काम करोगे, कर सकते हो? तो जो करेगा तो बताएं, पहले बात सुन लो, और अगर आप कर सकते हो तो मुझे प्रॉमिस करना, झूठा प्रॉमिस नहीं करना। अगर आपके पिता कोई सर्विस में है या किसी क्षेत्र में है, अगर वो भ्रष्टाचार करके पैसा घर लेकर आते हैं तो आप अपने पिता से कहो, पिताजी हम दाल रोटी नहीं चटनी रोटी खाएंगे, लेकिन गलत तरीके का पैसा आप मेरे घर मत लाओ। बोलो, ये बात कोई कहेगा? जो कहेगा वो हाथ खड़ा कर दे। इतनी साहस किसके अंदर है? ये सबके अंदर ये साहस है। ऐसा आप चाहते हैं? लेकिन देखो, झूठा प्रॉमिस नहीं करना है। अगर आप कर सकते हैं, अगर आप नहीं करो मुझे कोई तकलीफ नहीं, लेकिन आपको लगता है ये काम होना चाहिए, आप अपने माता पिता से कहो कि हम दिवाली के दिन फटाका, अच्छा आप बताओ, समझदार हो कि मूर्ख हो? समझदार हो? पक्का समझदार हो? आप लोग लक्ष्मी की पूजा करते हो नहीं करते हो? लक्ष्मी की पूजा किस लिए करते हो? धन पाने के लिए। आप लक्ष्मी की पूजा करते हो धन पाने के लिए, और पांच मिनट में उसी लक्ष्मी में आग लगाते हो, फटाके फोड़ते हो। फटाके फोड़ते हैं आप लोग, नहीं फोड़ते? अब बताओ, ये मूर्खों का काम है, समझदारों का काम है? फटाके फोड़ने से कौन सी फैक्ट्री बनती है? कौन से भारत का निर्माण होता है? उससे तो पॉल्यूशन होता है, लोगों के कान में शोर पर्दे फट जाते हैं और दुनिया भर का नुकसान होता है। तो आप बोलो, समझदार हो कि मूर्ख हो? जो फटाके फोड़ता है वो समझदार होता है। और आपने कहा था मैं फोड़ता हूं, अब नहीं फोड़ोगे ना? तो आप देखो, लक्ष्मी की पूजा करते हो और उसी समय लक्ष्मी में आग लगा देते हो। लगाते हो नहीं लगाते हो? पानी कलर करते हो, सब बेकार करते हो। इसलिए हमें जो भी काम करना चाहिए वो विवेक पूर्वक करना चाहिए। कैसा करना चाहिए? ये नुकसानदायक है, ये फायदा कारक है, हमें सोच समझकर वो काम करना चाहिए।
ये बात समझ में आई आपको? तो इसलिए सेवा भी करनी है तो जो मुफ्त में धन को लुटा मत दो, उसको सौ बार सोचो इसकी उपयोगिता क्या है, इसका हमारे जीवन में महत्व क्या है। तो जैसे जेआरडी टाटा के पिता ने उनको शिक्षा दिया, वैसे आप लोग भी अच्छे शिक्षित इंसान बनने की कोशिश करिए। तो ये है competent क्षमता। और दूसरी बात है कमिटमेंट। दूसरी बात क्या बताई थी मैंने? तो कमिटमेंट के विषय में कल मैंने बताया था कि अपने जीवन के प्रति हमारी प्रतिबद्धता, बिस्तर छोड़ने के बाद पहला चिंतन हमारा स्वास्थ्य अच्छा हो, ज्ञान हमको मिले, बता दिया था ना कल मैंने। और तीसरा Performance, अर्थात हमेशा एक्टिव और इफेक्टिव रहना, हमेशा चुस्त और दुरुस्त रहना। आज के ज़माने में जो एक्टिव और इफेक्टिव होगा वो रोडपति से अरबपति बनने में टाइम नहीं होगा, और जो आलसी प्रमादी होगा, इनएक्टिव इनइफेक्टिव होगा, उसको अरबपति से रोडपति बनने में टाइम नहीं लगेगा। तो एक वाक्य लिख लो, future empire shall be empire of knowledge, mind and wisdom. Future empire shall be empire of knowledge, mind and wisdom. आने वाले समय में वही मनुष्य प्रगति करेगा जो अपने बुद्धि तत्व का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करेगा। अब ये समय मसल पावर का नहीं है, ताकत का जमाना नहीं है। अब ये समय मनी पावर का नहीं, पैसे का जमाना नहीं। अब ये समय माइंड पावर का है। किसका है? आज के दुनिया में वही मनुष्य कामयाब होगा जो अपने बुद्धि तत्व का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करेगा। आज के समय में अगर कोई कहता है कि मेरे माता-पिता गरीब हैं, मेरे रिश्तेदारों ने मुझे सहायता नहीं किया, मुझे अच्छी स्कूल में एजुकेशन नहीं मिली, वह व्यक्ति अपने मूर्खता को प्रदर्शित करेगा। आज के ज़माने में अगर आप अपने बुद्धि का उपयोग करेंगे तो दुनिया में कोई भी व्यक्ति आपका मदद नहीं करे, फिर भी आप दुनिया में महान शक्तिशाली प्रगतिशील बन सकते हैं। जैसे किसको ये मालूम था कि चार हजार रुपये से बिजनेस शुरू करने वाला धीरू भाई अंबानी नब्बे हजार करोड़ का बिजनेस करके रिलायंस ग्रुप बनाएगा। बोलो आप लोग चार हजार रुपया कर सकते नहीं कर सकते?
जब चार हजार रुपए से नब्बे हजार करोड़ धीरू भाई अंबानी कर सकता तो आप क्यों नहीं कर सकते? किसको ये मालूम था कि दो हजार रुपए से बीमा पॉलिसी का काम शुरू करने वाला सुब्रतो राय सहारा पैंसठ हजार करोड़ का ट्रेड करके सहारा ग्रुप बनाया? किसको ये मालूम था कि दस हजार रुपए से सॉफ्टवेयर का काम शुरू करने वाला नारायण मूर्ति इन्फोसिस कंपनी का मालिक बन गया? किसी को ये नहीं मालूम था कि न्यूज़पेपर बेचकर पढ़ाई करने वाला एपीजे अब्दुल कलाम इस देश का राष्ट्रपति बन गया। मात्र ग्यारहवीं क्लास तक पढ़ने वाला बालक, फर्श पर सोने वाला बालक स्टीव जॉब्स एप्पल फोन बना करके दुनिया में मोबाइल में टच स्क्रीन में क्रांति ला दिया। तो अब ये जमाना मसल पावर का नहीं है, मनी पावर का नहीं है, अब जमाना माइंड पावर का है। और जो व्यक्ति अपने दिमाग का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करेगा वो दुनिया का सबसे महान इंसान बनेगा। तो अब रोने का जमाना नहीं है, शिकायत करने का समय नहीं, हमको किसी से सहयोग नहीं मिला, हमें मदद नहीं मिली, ये सारी बातें बंद करके आपको पुरुषार्थ और परिश्रम करने का समय है। जय हिंद।